दोस्तों अगर आप सोच रहे हैं कि under 30,000 की रेंज के अंदर आपको ऐसा laptop मिल जाए इसके अंदर आप बड़े आराम से पबजी खेल सके, या फिर जैसा वीडियो आप अभी देख रहे हैं ऐसा वीडियो एडिट कर सके, पब्लिश कर सके, यानी कि वीडियो editing का काम उसके अंदर कर सके, गेमिंग उसके अंदर कर सके, म्यूजिक वगैरह काम कर सके, और अपना जो काम वगैरह होता है ना, Word, Excel, PowerPoint, Access, Outlook, email, ये सारी चीज़ तो बड़े आराम से कर सके, तो 100% ये पॉसिबल है। जी हाँ दोस्तों, मैं लेके आया हूँ इस वीडियो के अंदर वो laptop जिसके अंदर आपको वीडियो editing, गेमिंग का शौक, आपके रोजमर्रा के जो काम होते हैं, म्यूजिक वगैरह, नेट सर्फिंग, सभी बड़े आराम से हो जाएगा। और ये सभी बड़े ब्रांड्स के laptop हैं, तो आपको फॉर श्योर है कि वारंटी के अंदर भी कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। आफ्टर सेल सर्विस भी आपको काफ़ी अच्छी मिल जाएगी और परफॉर्मेंस भी आपको लाजवाब मिलने वाली है। तो इन कमाल धमाल जो laptops है उनकी सीरीज को फटाफट स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है संदीप और चैनल का नाम है टेकवानी। बिना वक्त गवाए पहले laptop को मैं आपके सामने लेके आता हूँ। तो दोस्तों पहले अगर laptop की बात करें तो वो है hp का 15। ये AMD के रेजन प्रोसेसर के ऊपर चलता है। AMD की जो रेजन सीरीज है वो स्पेशली डिजाइन की गई है editing के लिए और गेमिंग पर्पस के लिए। ये 2.5 गीगाहर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी वाला प्रोसेसर है जो कि 4 MB की L3 cache memory के ऊपर चलता है। तो 4 MB की L3 cache memory अपने आप में काफी अच्छी परफॉर्मेंस आपको देखने को मिल जाएगी इस प्रोसेसर के अंदर। 4 GB की इसके अंदर आपको ram देखने को मिलने वाली है, जिसको आप 8 GB, 12 GB या इवन 16 GB तक भी बढ़ा सकते हैं। तो काफी फ्यूचरिस्टिक laptop है, यानी कि आगे तक आपके काफी काम आने वाला है। AMD का रेडियन वेगा 3 का आपको graphics सपोर्ट मिलने वाला है, यानी कि इंटीग्रेटेड काफी अच्छा graphic इसके अंदर आपको देखने को मिलेगा गेमिंग के अंदर, editing के अंदर। 1 TB की आपको हार्ड ड्राइव देखने को मिलेगी। साथ ही आपको मिलेगा Windows 10 का होम एडिशन, जिसके अंदर आपको लाइफ टाइम वारंटी मिलने वाली है। 15.6 इंच की आपको HD screen देखने को मिलने वाली है जो कि 220 निट्स के ऊपर चलती है, यानी कि काफी अच्छी आपको परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी गेमिंग वगैरह के अंदर भी। 2 kg के आसपास का इसका वेट है और hp की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट इसके अंदर देखने को मिलने वाला है। अब hp वाले क्या बोलते हैं कि 0 से 50% जो है वो हमारा laptop चार्ज होता है सिर्फ 45 मिनट के अंदर। हालांकि ऐसा ये नहीं लिखेंगे कि जब ऑफ होगा तभी ऐसा होने वाला है। ये मैं आपको बता देता हूं कि जब ऑफ होगा तभी ऐसा होगा कि आपको 45 मिनट्स के आसपास में 50% चार्ज हो जाएगा। वैसे अगर आप ऑन करके रखते हैं तो 50-55 मिनट के आसपास आपका लग जाएगा, लेकिन फिर भी बहुत अच्छी चार्जिंग आपको देखने को मिलने वाली है। साथ ही CD और DVD का सपोर्ट आपको मिलेगा, तो DVD writer और CD read write दोनों आपको करने को मिल जाएगी। कंपनी का ऐसा मानना है कि 13 घंटे का बैटरी बैकअप इसके अंदर आपको मिलने वाला है। मतलब कि कंपनी को इतनी झूठ बोलनी चाहिए जितनी मतलब इंसान पकड़ ना सके। 13 घंटे तो भूल जाओ दोस्तों। मतलब laptop बहुत अच्छा है, कॉन्फ़िगरेशन बहुत अच्छी है, सब कुछ कमाल धमाल है, लेकिन इस चीज़ पे जो ये कंपनी हर एक चीज़ बोल देती है ना, उस पर विश्वास मत कीजिएगा। 13 घंटे तो भूल जाओ, 8-9 घंटे भी नहीं मिलने वाला है। 5-6 घंटे का बैटरी बैकअप मिलेगा। अगर ऑप्टिमाइज्ड आपने सिचुएशन में यूज करा तो शायद आपको 7 घंटे का मिल जाए, लेकिन मेरी तरफ से हम यही मान के चलिए कि 5 या 6 घंटे का बैटरी बैकअप मिलेगा। 13 घंटे तो कंपनी ने पता नहीं क्या सोच के लिख दिया, जैसे बाइक वाले लिख देते ना 100 किलोमीटर की एवरेज मिलने वाली है, और जब चलाते तो 60-70 की मिलती है, तो ऐसा ही कुछ मान के चलो। लेकिन laptop बहुत ही कमाल का है। अगर आपका बजट 30,000 के अंदर का है तो 28,000 की रेंज में आसपास ही मिल जाता है, 28,000 से 29,000 के बीच में चलता है।
नीचे मैं लिंक में, मतलब डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, उसमें जाके क्लिक करके देख लीजिएगा कि करंट प्राइस क्या है। 28,000 की रेंज में आपको मिल जाएगा और अगर आप इस laptop के लिए जाना चाहते हैं तो जा सकते हैं। दोस्तों दूसरे laptop के बारे में बताने से पहले एक खुशखबरी मैं बता दूं कि लास्ट गिव अवे बहुत ही सक्सेसफुल रहा, सभी लोगों को प्राइज मिले और I am very happy. सब लोगों को मतलब कि गेमिंग हेडफोन देखने को मिले हैं। तो now the biggest give away is back. अब दोबारा से गेमिंग हेडफोन का गिव अवे मैं करने वाला हूं। तो अगर आपने चैनल को Subscribe नहीं किया तो Subscribe कर लीजिए, बहुत जल्दी मैं इसकी अपडेट्स आपको दूंगा। बात करते हैं दूसरे laptop के बारे में जो कि है dell brand का। ये है dell Vostro 3478 और दोस्तों ये laptop आपको 29,990 रुपए का मिल जाएगा, जिसके अंदर आपको intel का कोर i3 8th generation का प्रोसेसर देखने को मिलेगा। 8th generation जो है वो सबसे latest जनरेशन चल रही है। 2.2 गीगाहर्ट्ज़ का फ्रीक्वेंसी का इसके अंदर आपको सपोर्ट मिलेगा। साथ ही आपको 4 GB की ram मिलेगी जिसे आप 8 GB 12 GB तक बढ़ा सकते हैं। 1 TB की आपको हार्ड ड्राइव देखने को मिलने वाली है। साथ ही आपको 14 इंचेस की HD screen देखने को मिलेगी। 2.25 किलो के आसपास इसका वेट देखने को मिलेगा, क्योंकि इसके अंदर CD DVD दोनों का सपोर्ट मिल जाता है, इसलिए वेट 2 किलो के आसपास ठीक ठाक है। आपको USB 3.0, HDMI, VGA port, सभी तरीके के पोर्ट आपको देखने को मिलने वाले हैं, LAN, WiFi, Bluetooth वगैरह। दोस्तों इसके अंदर वेव मैक्स का आपको ऑडियो सिस्टम देखने को मिलता है, तो ऑडियो क्वालिटी भी आपकी काफी अच्छी हो जाएगी। बाकी वेबकैम का सपोर्ट तो है ही। एक चीज मैं आपको बता देता हूँ, जो PUBG जो गेम है वो 8 मतलब 4 GB की ram में भी चल जाती है, लेकिन 8 GB के अंदर आपको पूरी परफॉर्मेंस देखने को मिलती है। ऐसे में GTA की अगर मैं बात करूँ, GTA Vice City या इसकी बात करूँ PUBG की, तो अगर आपको 4 GB का ram मिल रहा है तो आप अपग्रेड कर सकते हैं, उसे 8 GB करा लीजिएगा, आपको काफी अच्छी परफॉर्मेंस जो है वो देखने को मिल जाएगी। और दोस्तों अब बात कर लेते हैं हम तीसरे laptop के बारे में, जो कि काफी अच्छा ब्रांड है, lenovo का IdeaPad 330। ये 29,872 रुपए का आपको मिल जाएगा, जिसके अंदर आपको 7 जनरेशन का i3 processor देखने को मिलने वाला है। ये 2.3 गीगाहर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी पे चलता है, जिसमें आपको 3 MB की L2 cache देखने को मिलेगी। साथ ही आपको 4 GB DDR4 ram का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। 1 TB की इसके अंदर आपको हार्ड ड्राइव देखने को मिलती है, साथ में DVD read write दोनों का सपोर्ट आपको मिलेगा। 15.6 इंच का फुल HD screen आपको देखने को मिलेगा, जो कि 1920 × 1080 के पिक्सल पे चलता है। एंटी ग्लेयर स्क्रीन का आपको कोटिंग देखने को मिलेगा। अब एंटी ग्लेयर से दोस्तों क्या होता है कि अगर आप स्टूडेंट हैं, आप काफी देर तक स्क्रीन को देखते हैं, फिर आप प्रोफेशनल है जो सुबह शाम तक मतलब laptop के सामने बैठते हैं, तो ऐसे में एंटी ग्लेयर स्क्रीन जो है वो आपको काफी सपोर्ट देने वाले है, आपको आंखों के ऊपर इतना जोर नहीं पड़ने वाला है। एक और अच्छी बात यह है कि ये laptop 180 डिग्री तक खुलता है, तो प्रेजेंटेशन के टाइम भी काफी काम आता है। मतलब नॉर्मल laptop इतने खुलते हैं, ये पूरा खुल जाता है 180 डिग्री तक। 2 किलो के आसपास इसका वेट होने वाला है और 28,000 की रेंज में आपको मिल जाएगा। तो काफी अच्छा ये laptop है, आप इस laptop के लिए भी जा सकते हैं। दोस्तों चौथे अगर मैं laptop की बात करता हूं तो वो है asus का VivoBook। और asus के laptop आजकल काफी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, तो इसकी भी कॉन्फ़िगरेशन के बारे में बात कर लेते हैं। दोस्तों मॉडल का नाम है 27NZVO3। अगर आपको मॉडल का नाम याद करने में दिक्कत है तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उस लिंक पे क्लिक कर सकते हैं। काफी स्लीक जो है इस laptop का डिजाइन है, काफी स्लिम है, काफी अच्छा laptop है, हाथ में काफी लाइट वेट भी है। सिर्फ 1.55 kg का इसका वेट है, तो काफी लाइट वेट है। उन लोगों के लिए बहुत अच्छा है जो ऑन the go रहते हैं, जो लोग ट्रैवल काफी करते हैं, मतलब बैग में रख के उनको घूमना होता है, तो ऐसे में वेट काफी कम है इसका।
इस laptop के अंदर आपको pre installed window home edition देखने को मिल जाएगा। विंडोज 10 का वर्जन आपको देखने को मिलने वाला है। intel के कोर i3 processor का आपको सपोर्ट देखने को मिलेगा जो कि 7 जनरेशन का है। 4 GB की इसके अंदर आपको DDR4 की ram देखने को मिलेगी। DDR4 की ram काफ़ी अच्छी मतलब कि परफॉर्मेंस आपको देखने को मिल सकती है। intel का HD 620 का आपको इंटीग्रेटेड ग्राफिक कार्ड देखने को मिल जाएगा, तो graphics भी काफ़ी अच्छे होने वाले हैं। 1 TB का आपको हार्ड डिस्क का सपोर्ट देखने को मिलने वाला है, जिसके अंदर आप काफ़ी सारी अपनी मूवीज को स्टोर कर सकते हैं। 14 इंचेस की आपको HD screen देखने को मिलने वाली है। एक अच्छी बात जो मुझे इसके अंदर देखने को मिली दोस्तों वो है फिंगरप्रिंट सेंसर का सपोर्ट होना। इससे मैं आपकी प्राइवेसी मतलब सिक्योरिटी का आपका काफ़ी ध्यान रखा गया है, तो फिंगरप्रिंट सेंसर इसके अंदर देखने को मिल जाता है। आपको HDMI port भी इसके अंदर देखने को मिल जाएगा। अगर आप प्रोफेशनल है तो आपको प्रेजेंटेशन वगैरह देने में काफ़ी आसानी रह जाएगी। साथ ही आपको USB 3.0 या 2.0 दोनों का सपोर्ट मिलने वाला है। ऑडियो जैक भी इसके अंदर मिल जाएगा। 1 ईयर की वारंटी इसके अंदर देखने को मिलती है। asus का ब्रांड काफ़ी अच्छा है। अगर आपको laptop ये लाइट वेट है, आप काफ़ी ट्रैवल करते हैं तो ये laptop आपके काफ़ी काम आ सकता है। 14 इंचेस का है, ईजी टू कैरी है, ईजी टू रोम है, मतलब आप घूम सकते हैं बैग में डाल के। सो दोस्तों ये थे वो laptop जो under 30,000 में आपके लिए लेके आया। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। एक मैं वीडियो एंड करने से पहले आपको एक इंपॉर्टेंट बात बताना चाहता हूँ। कई बार आप अमेजोन या फ्लिपकार्ट या ऐसी किसी वेबसाइट पर जब आप सर्च करते हैं तो उसमें देखते हैं कि कुछ laptop जो है रिफर्बिश्ड वर्जन आपको देखने को मिल जाते हैं। अब आपको रिफर्बिश्ड जो laptop है वो लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, इस पर मेरा आपको सुझाव ये है कि आप रिफर्बिश्ड के लिए ना जाइएगा, क्योंकि रीज़न ये होता है कि पुरानी चीज़ खासकर इलेक्ट्रॉनिक आइटम, उसको जितना मर्जी आप रिफर्बिश कर लीजिए, जितना मर्जी आप कंपनी से आप ठीक करा लीजिए, कुछ भी ले, लेकिन पुरानी चीज़ तो पुरानी ही रहती है। नई चीज़ की अपनी एक लाइफ होती है इलेक्ट्रॉनिक आइटम की। मेरा पर्सनल मानना यह है कि रिफर्बिश के लिए नहीं जाना चाहिए। 30,000 is a good range. अगर आपको 30,000 रुपये खर्च ही करने हैं और इतने उम्दा laptop अगर आज की तारीख में मार्केट में अवेलेबल है तो शायद आपको नए के लिए जाना चाहिए इंस्टेड ऑफ पुराना। टेक्नोलॉजी तो बहुत जल्दी जल्दी चेंज भी होती है ना, तो ऐसे में ये laptop काफ़ी अच्छे हैं जो मैंने आपको बताए हैं। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आप जाके अच्छी तरह गो थ्रू कर सकते हैं। मैं मिलता हूं आपसे जल्दी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों, चैनल को Subscribe करेंगे तो मुझे काफ़ी हौसला मिलता है। मैं मिलता हूं आपसे जल्दी नेक्स्ट वीडियो के अंदर।